नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata punch cng का बेस मॉडल। बेस मॉडल है लेकिन फीचर्स एक से बढ़कर एक यहाँ पे मिल जाते हैं। साथ में जिस चीज़ के लिए भाई बिल्कुल बेंचमार्क क्रिएट किया था अपनी पंच ने, उसमें भाई एक लेवल और ऊपर चले गई है। सेफ्टी में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग अपने को मिल जाती है क्रैश टेस्ट में, और साथ में जो सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं भाई वो और अब एडवांस हो गए हैं। मतलब तगड़ी बिल्ड क्वालिटी के साथ में सेफ्टी फीचर्स भी एक से बढ़कर एक मिल जाते हैं। तो सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में बात करने वाले हैं इस वेरिएंट के बारे में, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो एंड तक बने रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं, क्या करना है भाई, सब्सक्राइब करना है, जो कि बिल्कुल फ्री आपके लिए। तो स्टार्ट करेंगे इसके वॉक अराउंड से और प्राइसिंग भी मैं आपको बताने वाला हूँ ऑन रोड, तो बने रहिए वीडियो में। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल अपन देख लेते हैं। तो जो रोड प्रेजेंस आता है, बेस मॉडल है, फिर भी बहुत सारे ऐसे एलिमेंट आपको मिल जाएंगे जो आपको बिल्कुल फील नहीं कराएंगे कि ये बेस मॉडल है। तो सत्रह सौ बयालीस एम एम की ओवरऑल विड्थ अपने को यहाँ पे मिल जाती है। सेंटर में अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है। बेस मॉडल है फिर भी पियानो ब्लैक का यहाँ पे ट्रीटमेंट अपने को मिल जाता है ग्रिल में। अब हेडलैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो यहाँ पे अपने को रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, ऊपर अपने को पायलट लैम्प मिल जाता है और साइड में टर्न सिग्नल्स। नीचे इस वेरिएंट में अपने को फॉग लैम्प्स नहीं मिलते। और यहाँ पे देखिए ट्राई एरो का डिजाइन अपने को मिल जाता है मैट कलर में। अब फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए क्लैडिंग पूरी अपनी अंडर द बॉडी ट्रैवल करती है एकदम फ्रंट टू रियर। अब व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो वो अपने को मिल जाते हैं one eighty five seventy R fifteen, fifteen inch के यहाँ पे स्टील रिम मिल जाते हैं। काफ़ी बढ़िया प्रोफाइल के साथ में यहाँ पे अपने को टायर्स मिलने वाले हैं। अब फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाता है और रियर में मिल जाता है ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो पंच में अपने को वन एटी सेवन एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। अब देखिए अपन साइड में जैसे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए सीएनजी का यहाँ पे स्टिकर अपने को मिल जाता है। ओआरवीएम की अगर बात करें, बेस मॉडल है, फिर भी यहाँ पे अपने को टर्न सिग्नल्स इंटीग्रेट किए, वो भी एलईडी। बाकी एडजस्टमेंट अपने को मैनुअल करना पड़ता है, अंदर कोई भी इसका एडजस्टमेंट नहीं अपने को मिलता। अब देखिए बी पिलर भी ब्लैकड आउट अपने को मिल जाता है। तो साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। साइड में अपने को फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। अब इसको ओपन करके मैं आपको दिखाई देता हूँ, क्योंकि सीएनजी टैंक भी वहाँ पे जो फिल कराते हैं ना उसका भी पॉइंट मिलने वाला है, तो इससे ये ओपन हो जाएगा। तो एक पॉइंट अपने को मिल जाता है पेट्रोल का और दूसरा मिल जाता है सीएनजी फिल कराने के लिए। तो ये दोनों पॉइंट अपने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। और साथ में अगर पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी की बात करें तो सैंतीस लीटर अपने को पेट्रोल का मिल रहा है। और सीएनजी टैंक की अगर बात करें तो अपने को तीस तीस लीटर के दो सिलेंडर मिल जाते हैं। और केजी में अगर बात करें तो लगभग इसमें आठ से दस केजी की गैस अपने को आने वाली है। अब वो डिपेंड करता है जो पंप है उसके प्रेशर में कि कितना यहाँ पे केजी गैस अपने पास आ जाती है। बाकी माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में अपने को मिल जाता है लगभग ट्वेंटी प्लस का माइलेज और सीएनजी में लगभग सत्ताईस किलोमीटर पर केजी का अपने को यहाँ पे माइलेज मिल जाता है। तो साइड प्रोफाइल में अब अपन डायमेंशंस की बात कर लेते हैं। अंडर फोर मीटर है अपनी पंच। ओवरऑल लेंथ की अगर बात करें तो अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की ओवरऑल लेंथ मिल जाती है।
विड्थ मैंने आपको बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो 2445 mm का व्हील बेस मिल जाता है। इंटीरियर स्पेस भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिलने वाला है, वो भी अपन जाके चेक करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो में। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता ही दिया। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो सीएनजी का एक स्टिकर यहाँ पे मिलता है, वोकल फॉर लोकल का स्टिकर अपने को यहाँ पे मिल जाता है, तो बिल्कुल बनता है भाई वोकल फॉर लोकल होना। यहाँ पे अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है, सेंटर में टाटा का लोगो, बोल्ड पंच की बैजिंग अपने को मिल जाती है, iCNG की भी बैजिंग अपने को यहाँ मिल जाती है। अब टेल लैम्प्स के सेटअप की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को टर्न सिग्नल्स, ब्रेक लैम्प्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प अपने को सेंटर में मिल जाता है नीचे साइड में। अकम्प्लिश्ड मॉडल से यहाँ पे अपने को एलईडी लाइट, साथ में रिवर्स जो पार्किंग लाइट है ना वो इंटीग्रेट मिल जाती है। नीचे रिफ्लेक्टर्स, दो रिवर्स पार्किंग अपने को सेंसर मिल जाते हैं और ट्राई एरो का डिज़ाइन यहाँ पे भी दोनों साइड मिल जाता है। अब रियर प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ मिल जाते हैं। अब जो मैं एलिमेंट की बात कर रहा था कि भाई बेस मॉडल है फिर भी फीचर्स काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। देखिए यहाँ पे अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है भाई, ये देख रहे हैं, मतलब भाई रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा है। कई बार चाबी से खोलने के लिए लगभग सेकंड टॉप मॉडल तक भी दूसरी कंपनीज नहीं दे पाती इसको। अब देखिए यहाँ पे बूट स्पेस इतना कुछ मिल जाता है, 210 लीटर का यहाँ पे बूट स्पेस मिल जाता है। सीएनजी टैंक अपने नीचे लगे हुए हैं, डुअल सिलेंडर की यहाँ पे टेक्नोलॉजी मिलती है, इसीलिए यहाँ पे अपने को बूट स्पेस भी प्रॉपर मिल जाता है। अब यहाँ पे एक हुक दिख रहा है और एक इस साइड जो कि एक केजी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में आ जाता है। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से कवरिंग भी यहाँ पे अपने को मिल जाती है, ये देख रहे हैं आप, प्रॉपर कवरिंग मिल जाती है। और वॉल जो है ना यहाँ पे अपने को अंदर साइड मिल जाता है, ये देखिए। और जो स्पेयर व्हील है वो अपने को नीचे साइड में मिल जाता है। तो चलिए ऊपर साइड अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो ये हो गया, थर्ड साउंड सुना होगा आपने भाई, तगड़ी बिल्ड क्वालिटी, स्ट्रक्चर भी बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे अपने को मिल जाता है। तो एक्सटीरियर में सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, क्योंकि बहुत बढ़िया फीचर्स अंदर भी आपका वेट कर रहे हैं। तो ऐसी कुछ चाबी अपने को यहाँ पे मिल जाती है, दोनों सिंपल की अपने को मिल जाती है, मैनुअल यहाँ पे सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है। तो देखिए इसको अपन जैसी ये किया मैंने बंद तो ये लॉक हो गया है, और इधर से अगर देखें तो बिल्कुल ये भी लॉक हो गया है। तो मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग यहाँ अपने को मिल जाती है और ये अनलॉक हो गया, तो ये काफ़ी बढ़िया है। अब डोर पैनल की अगर बात करें तो डुअल टोन में अपने को मिल रहा है। यहाँ पे फ्रंट पावर विंडो मिल जाते हैं, रियर के पावर विंडो अपने को नहीं मिलते हैं। बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है, जहाँ पे स्पीकर्स नहीं है। यहाँ पे सिस्टम भी नहीं मिलता और स्पीकर्स भी यहाँ अपने को नहीं मिलते। अब सीट्स की अगर बात करें तो फैब्रिक अपोस्ट्री मिल जाती है, बट कुशन कंफर्ट काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिलने वाला है। काफ़ी वाइड सीट अपने को यहाँ पे मिल जाती है, एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं अपन अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो ये अपन आ गए हैं अभी इंटीरियर में, तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देख लीजिए। तो ऐसे कुछ लुक्स यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं। अब स्टार्ट करेंगे स्टीयरिंग व्हील से, उससे पहले जो नए भाई लोग जुड़े हैं सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो यार, बड़ी कंजूसी करते हो आप लोग, तो दबा दो सब्सक्राइब बटन। तो सबसे पहले अपन इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल यहाँ पे मिलने वाला है। और अपन इसको कर लेते हैं स्टार्ट, टीटी को बंद कर देते हैं।
और ये घुमाई मैंने चाबी। कार अभी सीएनजी मोड में है तब भी कार स्टार्ट हो गई है, ऐसा नहीं है कि पेट्रोल में हो तभी कार स्टार्ट होगी। तो चलिए अब यहाँ पे अपन एसी ऑन कर लेते हैं। तो ये हो गया एसी ऑन। तो डी कट शेप में अपने को स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। अब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स यहाँ नहीं मिल रहे, लेकिन टाटा का लोगो अपने को सेंटर में मिल जाता है। टिल्ट एडजस्टमेंट मिल जाता है अपने को स्टीयरिंग व्हील में। लेफ्ट साइड में अगर देखें तो वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में अपने को हेडलैम्प से कंट्रोल मिल जाते हैं। अब क्लस्टर की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा डिजिटल अपने को क्लस्टर मिल जाता है। लेफ्ट साइड में टैकोमीटर, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में अपने को फ्यूल गेज और ऊपर जो गेज दिख रहा है ना आपको ये सीएनजी का है। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या मिल जाता है, यहाँ पे क्लॉक है, यहाँ पे अपने को स्पीड दिखाएगा, ओडोमीटर। अब देखिए सीएनजी मोड से मैं जैसे शिफ्ट इसको करता हूँ, देखिए यहाँ से मैं इसको जैसे शिफ्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पे पेट्रोल के सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, मतलब ट्रिप से रिलेटेड। तो यहाँ पे 177 किलोमीटर की डिस्टेंस टू एम्प्टी दिखा रहा है। अब एक बार क्लिक करने में देखिए ट्रिप ए और माइलेज देखिए भाई पेट्रोल में 21.3 का यहाँ पे माइलेज मिला है, तो काफ़ी बढ़िया माइलेज भी अपने को पेट्रोल में भी मिलने वाला है। तो ट्रिप ए ट्रिप बी, तो इतने कुछ फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो भाई खाली खाली सब बिल्कुल आपको लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलता, तो बेस मॉडल है भाई। तो यहाँ पे देखिए डुअल टोन में अपने को डैशबोर्ड मिल जाता है, एसी वेंट यहाँ मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन, नीचे साइड अपने को मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे भी अपने को कुछ नहीं मिल रहा है, थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। पीछे साइड अपने को यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है। बाकी हैंड ब्रेक, थोड़ा यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, कप होल्डर और ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो इतना कुछ यहाँ पे साइज़ अपने को मिल जाता है। अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जिसमें डे एंड नाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलता, कैबिन लाइट और इस साइड अगर देखें तो यहाँ पे वैनिटी मिरर नहीं मिलता अपने को। तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स यहाँ मिल रहे हैं। और सेफ्टी फीचर्स की जो मैं बात कर रहा था जो यहाँ पे एडिशनल मिलते हैं, तो देखिए एक बार मैं चाबी बंद करता हूँ और ये किया मैंने ऑन। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिल रहा है और हिल स्टार्ट असिस्ट भी यहाँ पे अपने को मिलने वाला है। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स भी अपने को मिलने वाले हैं। तो चलिए अब यहाँ पे फीचर्स अपन ने सब देख लिए, अब सेफ्टी फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो फ्रंट में अपने को दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, A B S E B D के साथ में traction control, hill start assist जैसे तमाम सेफ्टी फीचर्स भी यहाँ अपने को मिलने वाले हैं, जो इसके सेफ्टी लेवल्स को और बढ़ाते हैं। बाकी सीट के कंफर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया है और अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिल जाता है, मतलब कुशन कंफर्ट का कोई इशू नहीं है। तो मुझे लगता है फ्रंट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है। बाकी एक बटन अपने को यहाँ पे मिल जाता है सीएनजी का। तो अब सीट को अपन करते हैं एडजस्ट और ये हो गई है एडजस्ट और चलते हैं अपन रियर सीट में और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। अब रियर डोर पैनल की बात करें तो पावर विंडो यहाँ पे अपने को नहीं मिलती, इससे अपने को काम चलाना पड़ेगा। बाकी बॉटल होल्डर मिल जाता है और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। अब रियर सीट्स की बात करें तो काफ़ी बढ़िया विड्थ यहाँ मिल जाती है, three point seat belt with alert अपने को यहाँ मिलने वाले हैं, एड्रेस्ड जो है अपने को फिक्स्ड मिल जाते हैं। अब बैठ के अपन स्पेस चेक कर लेते हैं तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है, सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। तो लेग रूम देखिए, तो इतना कुछ लेग रूम मिल रहा है, काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मिल जाता है स्पेस। और अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब स्पेस और कंफर्ट तो बड़ा तगड़ा यहाँ पे मिलने वाला है। बाकी सीट की बात करें तो तीन पैसेंजर यहाँ इजीली बैठ जाएंगे, कोई इशू नहीं है। और सेंटर में अगर देखें तो भाई हम्प यहाँ पे बिल्कुल ना के बराबर मिलता है, क्योंकि एकदम फ्लैट फ्लोर अपने को मिलने वाला है। अल्फा आर्किटेक्चर में भाई ये बेनिफिट मिल जाता है कि एकदम फ्लैट फ्लोर मिलता है, चाहे वो अल्ट्रॉज हो चाहे वो अपनी tata punch हो। बाकी अपने को इस साइड हैंडल मिल जाता है और इस साइड भी मिल जाता है। तो चलिए अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो ये है tata punch का 1.2 लीटर का three cylinder petrol engine. Power की बात करें तो यहाँ पे नॉर्मल जो पेट्रोल इंजन है ना, वहाँ से थोड़ा सा डिफरेंस अपने को मिल जाता है, क्योंकि सीएनजी भी यहाँ पे अपने को मिल रहा है। तो पावर की बात करें तो लगभग यहाँ पे बहत्तर बी एच पी का पावर मिल जाता है, साथ में 103 एन एम का टॉर्क। पावर परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मिल जाती है और जो माइलेज का कॉम्बिनेशन है वो भी काफ़ी तगड़ा अपने को मिल जाता है। A B S E B D की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है, ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। तो ये था अपने पास tata punch का प्योर वेरिएंट, सीएनजी वेरिएंट था ये। और साथ में यहाँ पे जो फीचर्स अपन ने देखे भाई, एक से बढ़कर एक सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं और काफ़ी बढ़िया तगड़ा वेरिएंट बनाते हैं इसको। और जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी तगड़ी मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की, जो कि है इसकी प्राइसिंग। अब कितने में आ जाती है ये बेस मॉडल है, सीएनजी वेरिएंट है। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये सात लाख बाईस हज़ार में अपने को आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग आठ लाख छत्तीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।